CSK के लिए एक बुरी खबर है, उनका सबसे बेहतरीन बॉलर इस मैच को नहीं खेलेगा। इस सीजन में उसने सात विकेट निकाले हैं। उसका क्या नाम है मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। राम राम सारे भैया ने। आज है IPL 2024 का अठारहवां T twenty match, Sunrisers Hyderabad versus Chennai Super Kings. इस मैच में क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन, क्या रहेगी पिच रिपोर्ट, दो तीन मेंबर की सेफ टीम और कैप्टन वाइस कैप्टन दूंगा, साथ में आपको मिनी जीएल के कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको दूंगा मैं। ये वही ग्राउंड है जहां पर SRH वर्सेस मुंबई का मैच हुआ था और 523 रन बने थे। तो समझ लो भाई, इस पिच पर आपको सबसे ज़्यादा लेने हैं बल्लेबाज। तो सबसे पहले आपको दिखा दूं हमारा टेलीग्राम का चैनल। टेलीग्राम का चैनल है, इसमें आप ज्वाइन हो जाओ, लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ पर आपको फाइनल टीम मिलती है टॉस के बाद। SRH versus CSK match number अठारह, ये मैच आज है पाँच तारीख को साढ़े सात बजे। वेन्यू है Rajiv Gandhi international stadium Hyderabad. Pitch report देख लो भाई। लास्ट मैच हुआ था मुंबई और SRH के बीच में, 523 रन बने थे, जिसमें दो सौ सतहत्तर बनाए थे SRH ने। तो भाई देख लो आपको किस तरह की टीम बनानी है, आपको मैंने समझा दिया भाई। दो तीन मेंबर में सेफ टीम बिल्कुल सेफ, और मिनी जीएल और जीएल में जीएल में आपको सबसे बेहतरीन सबसे खतरनाक टीम बनानी है। यह है SRH की प्लेइंग इलेवन। मयंक अग्रवाल बत्तीस ग्यारह और सोलह, ट्रेविस हेड पहला मैच खेले नहीं बासठ उन्नीस, अभिषेक शर्मा बत्तीस तिरसठ और उनतीस, एडन मार्करम अठारह बयालीस और सत्रह, हेनरिच क्लेसन तिरसठ अस्सी चौबीस, अब्दुल समद पंद्रह और उनतीस, शाहबाज अहमद सोलह और बाईस। इस खिलाड़ी को आप अपनी जीएल में रखना, अहमद को, ये बॉलिंग भी करता है दो से तीन ओवर और बैटिंग भी करता है सात नंबर पर। पैट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार, मयंक मार्कंडे और जयदेव उनादकट। अब यहाँ पर देखते हैं कि इम्पैक्ट खिलाड़ी कौन से हैं। सुंदर बॉलिंग करेंगे, ट्रेविस हेड बैटिंग करेंगे। अब इनकी बॉलिंग देखते हैं। पैट कमिंस चार विकेट, मयंक मार्कंडे तीन मैच में एक विकेट, नटराजन ने पहला मैच खेला फिर उसको बेंच पर बैठा दिया गया है तीन विकेट, जयदेव उनादकट दो मैच में दो विकेट, शाहबाज अहमद देखो दो विकेट भी लिए और रन भी बना रहा है। भुवी को कोई विकेट नहीं मिला, सुंदर, उमरान मलिक और मार्को येंसन को फिलहाल विकेट नहीं मिला है, इनका खाता नहीं खुला है। अब देखते हैं CSK की प्लेइंग इलेवन।
ऋतुराज गायकवाड़ पंद्रह छियालीस एक, रचिन रविंद्रा सैंतीस छियालीस और दो, अजिंक्य रहाणे सत्ताईस बारह पैंतालीस, मिचेल बाईस चौबीस और चौंतीस, शिवम दुबे चौंतीस इक्यावन अठारह, रविंद्र जडेजा पच्चीस सात इक्कीस, समीर रिजवी सिर्फ एक मैच में बैटिंग आई, उसके बाद ही जीरो पे आउट हुए। धोनी, दीपक चाहर, महेश तीक्षणा और तुषार देशपांडे। इम्पैक्ट में आएंगे शिवम दुबे और इम्पैक्ट में बॉलर आएंगे मथीस पथिराना। ये देखो उस खिलाड़ी का नाम है मुस्तफिजुर रहमान, ये इस मैच को नहीं खेलेंगे, ये बांग्लादेश जा चुके हैं। पथिराना दो मैच में चार विकेट, ये डेथ में बॉलिंग करेंगे। दीपक चार तीन मैच में तीन विकेट। दीपक चार है ना अपने स्टार्टिंग और कर लेते हैं पावर प्ले में ही, इनको स्विंग मिलती है। तुषार देशपांडे दो विकेट, मिचेल एक विकेट, रविंद्र एक विकेट और तीक्षणा को कोई विकेट नहीं। हो सकता आज महेश तीक्षणा की वापसी हो जाए या फिर मोइन अली खेलेगा। तो भैया सब आपको मैं टेलीग्राम पर बता दूंगा। अब दोस्तों आपको मैं दो और तीन मेंबर की टीम दे देता हूं, साथ में आपको मिनी जीएल के कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको बताने वाला हूं। देखो भाई विकेट कीपर में कितने ऑप्शन हैं, क्लेसन, धोनी, सिर्फ दो हैं। वैसे देखा जाए तो धोनी आते हैं आठ नंबर पर। अगर चेन्नई पहले बैटिंग कर ले तो फिर आप धोनी को रख लेना, अगर रन चेज हो तो फिर धोनी को मत रखना। वैसे लास्ट मैच में धोनी ने सैंतीस रन की पारी खेली थी, लेकिन वो विकेट जल्दी गिर गए थे। सबसे सेफ मुझे यहाँ पर लग रहे हैं हेनरिच क्लेसन, जिन्होंने इस सीजन में तिरसठ, अस्सी और चौबीस का स्कोर किया है। अगर आप धोनी को रखना चाहते हो तो रख लेना, क्योंकि आपको विकेट के पीछे कैच से और रन आउट से और स्टंपिंग से आपको पॉइंट दे देंगे। बैटर में देखते भाई कौन कौन से बैटर हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले मैंने रखा है गायकवाड़ को, ट्रेविस हेड को, उसके बाद मैंने रखा है यहाँ पर रहाणे को, रचिन रविंद्रा को। अब आपको ऑप्शन दे दूं मैं, मयंक अग्रवाल, इनको आप अपनी टीम में रख सकते हो, जिन्होंने इस सीजन में बत्तीस, ग्यारह और सोलह का स्कोर किया है। ग्लेन फिलिप्स मौका शायद ही ना मिले। शिवम दुबे ये इम्पैक्ट हैं। तो भाई मुझे लगता कि भाई अगर चेन्नई पहले बैटिंग करेगी तो फिर यहाँ पर शिवम दुबे बैटिंग कर लेंगे, क्योंकि दुबे से बढ़िया और कोई बैटर है नहीं चेन्नई के लिए जो कि भाई चौके छक्के मार दे। अभिषेक शर्मा बत्तीस, तिरसठ और उन्नीस ये तीन मैचों में स्कोर किया है, रख सकते हो, लेकिन भाई मैं नहीं रख रहा इनको। राहुल त्रिपाठी बेंच पर हैं। अब्दुल समद ये आएंगे छः नंबर पर, पंद्रह उनतीस और एक में इनकी बैटिंग नहीं आई, तो समझो कि फिनिशर हैं, मिनी जीएल में बेस्ट हैं पहले बैटिंग में।
उसके बाद समीर रिजवी हैं, तो इनको भाई सिर्फ एक मैच में खेलने का मौका मिला, उसमें चौदह रन आए, अगले मैच में जीरो पे आउट। सिर्फ चार बैटर मैंने रखे हैं, और चाहो तो आप रख सकते हो, आपकी मर्जी है। अगर रचिन रविंद्र यहाँ पर बॉलिंग करने लग जाए ना तो सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन हमारे लिए बन जाता है। और हाँ, इम्पैक्ट में दुबे जी को ज़रूर रखना। अब देखते हैं ऑलराउंडर में, यहाँ पर मार्कराम है, रविंद्र जडेजा को रखा मैंने और मिचेल को रखा मैंने। अब देखते भाई तीक्ष्णा खेलेगा फिर मोइन अली खेलेगा, क्योंकि मुस्तफिजुर रहमान ये नहीं खेलेंगे। शाहबाज अहमद, अगर आप मिनी जीएल खेल रहे हो, जीएल खेल रहे हो चार करोड़ तीन करोड़ वाली, तो आप शाहबाज अहमद को अपनी टीम में रखना। इन्होंने बहुत ही बढ़िया बैटिंग की है, सोलह और बाईस, और विकेट कितने निकाले हैं, दो। उसके बाद कोई खास प्लेयर नीचे मुझे लग नहीं रहा। वॉशिंगटन सुंदर ये इम्पैक्ट के रूप में आएंगे बॉलिंग करने के लिए। बॉलिंग की बात करते हैं भाई, सबसे पहले मैंने रखा है पथिराना को, जिन्होंने इस दो मैचों में चार विकेट निकाले हैं। उसके बाद मैंने रखा है पैट कमिंस को, जो कि इस सीजन में चार विकेट निकाल चुके हैं तीन मैच में, और बल्ले से कुछ खास नहीं, आठ नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं। उसके बाद आपके पास ऑप्शन है मयंक मार्कंडे का, ये खेलेंगे इस मैच में और तीन मैच में तीन विकेट। नट्टू नटराजन अपनी टीम से बाहर हैं और अपनी टीम से ही बाहर हैं, हो सकता है कि ना खेले, अगर खेलेंगे तो पक्का रखूंगा मैं। तुषार देशपांडे ये भी डेथ में बॉलिंग करते तो आप रख सकते हो। उमरान मलिक मुश्किल चांस है, अगर चांस मिलेगा तो फिर इम्पैक्ट के रूप में मिलेगा। सरदुल ये भी फिलहाल बाहर है अपनी टीम से। दीपक चाहर ये अपने पूरे तीन से चार ओवर कर लेते हैं पावर प्ले में, और इन्होंने कितने विकेट निकाले हैं आपको बताऊं मैं, तीन विकेट। उसके बाद यहाँ पर रहमान तो खेलेंगे नहीं, महीश तीक्ष्णा शायद इस मैच को खेल जाएं या फिर मोइन अली, देखने वाली बात है। फिर मैंने रखा है भुवनेश्वर को, हालांकि विकेट इनको मिला नहीं है। उसके बाद यहाँ पर मैंने रखा है जयदेव उनादकट को। अब यहाँ पर कोई ख़ास प्लेयर मुझको लग नहीं रहा। यहाँ पर चौधरी हैं, लास्ट सीजन खेले थे, और हैंगर गेकर ये भी अपना डेब्यू कर चुके हैं लास्ट सीजन में चेन्नई के लिए। प्रशांत सोलंकी हैं, टीम से बाहर हैं, अपनी टीम से बाहर हैं। तो आपको ऑप्शन दे दूं मैं, मयंक मार्कंडे, पहला ऑप्शन देश पांडे, दूसरा ऑप्शन। अगर चेन्नई की पहले बॉलिंग आए तो आप देश पांडे को अपनी टीम में ज़रूर रखना। अब देखते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में किस किस का सिलेक्शन कितना है। अगर पहले बैटिंग आ जाए एस आर एच की तो आप मिनी जीएल और जीएल में क्लेसन को सीवीसी बना देना। दो तीन मेंबर में रविंद्रा, रचिन रविंद्रा अच्छे ऑप्शन हैं, हालांकि बॉलिंग इनको नहीं मिल रही, अगर बॉलिंग करने लग जाए ना तो सीवीसी के बढ़िया हकदार। उसके बाद हैं रविंद्र जडेजा, मिनी जीएल का सबसे बेस्ट से बेस्ट प्लेयर। और अगर चेन्नई बॉलिंग करे तो फिर आप पथिराना को जीएल में, मिनी जीएल में और दो तीन मेंबर में सीवीसी कर सकते हो। अब दोस्तों अपनी टीम देख लेते हैं, बाकी देखते हैं भाई हमारा कोई खिलाड़ी मिस तो नहीं हो गया जो हम ले नहीं पाए गलती से। हाँ, क्लेसन हो गया, रविंद्र हो गया, रहाणे, ट्रेविस हेड, गायकवाड़। अगर आपको चाहिए अग्रवाल ले सकते हो, अग्रवाल का सिलेक्शन पच्चीस का है। और यहाँ पर हाँ ठीक है भाई, अब तक अपनी टीम ठीक है। हाँ ये रह गया भाई जिसको मैं लेना चाहता था, जिसको मैं लेना चाहता था वो तो मैंने लिया ही नहीं गलती से। हाँ ठीक है दोस्तों, ये मेरी टीम है, तो भाई हो सकता है मैं चेंज कर दूं प्लेइंग इलेवन आने के बाद, तो आप टेलीग्राम से जुड़ जाना। सबसे पहले विकेट कीपर में है क्लेसन, गायकवाड़, ट्रेविस हेड, रविंद्रा और रहाणे, रविंद्र जडेजा, मार्कराम और मिचेल। भाई मिचेल रह गया था गलती से, क्योंकि भाई ये बॉलिंग भी करे, फिर इन्होंने सिर्फ एक विकेट लिया है और भाई बैटिंग भी ठीक ठाक है इनकी। चार नंबर पे बाईस, चौबीस और चौंतीस। और बॉलिंग में कमिंस, पथिराना और भुवनेश्वर। देखो भाई इस मैदान पर लास्ट मैच में दो सौ सतहत्तर का स्कोर किया है। उसके बाद मुंबई ने भी 240 प्लस का स्कोर किया है। तो मतलब भाई 523 से ज़्यादा रन बने हैं या 523 बने हैं इस मैदान पर। तो आज एक काम कर लेना, जीएल में आप उल्टा करना, एक बॉलर की टीम बनाओ, ठीक है, क्या पता भाई बॉलर चल जाए, कुछ नहीं पता भाई क्रिकेट का। तो दो तीन मेंबर के सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन। देखो भाई इस मैच में ना बहुत रिस्क है दो तीन मेंबर के लिए। हाँ आप इसमें जीएल खेलो, मिनी जीएल खेलो, वैसे आपको बता दूं मैं, फिर भी दो तीन मेंबर के लिए मुझे ये खिलाड़ी सबसे बेस्ट लगे। पहले बॉलिंग आ जाए तो आप दो तीन मेंबर में पथिराना को सीवीसी करना, क्योंकि डेथ में बॉलिंग करेंगे और डेथ में बॉलर को विकेट मिलने की संभावना ज़्यादा है, पिच भी सकता है और विकेट भी निकाल सकता है। और मिनी जीएल में भाई ये खिलाड़ी मुझे सबसे बेस्ट लगी। और हाँ एक बात, भुवनेश्वर कुमार अभी तक विकेट नहीं निकाला है, तो भाई क्या सोच रहे हो, ठोक दो जीएल में कैप्टन, पहले बॉलिंग आ जाए तो आपको ये जीएल जिता सकते हैं। और हाँ दोस्तों, आज मैं लाइव सेशन भी करूँगा, तो उसमें भी आप जुड़ जाना और कैप्टन वाइस कैप्टन प्रेडिक्शन सब करेंगे वहाँ पर, तो ध्यान से भाई आप जुड़ जाना लाइव सेशन में। और हाँ, मैं लाइव आऊँगा तो टेलीग्राम पर बता दूंगा, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो ताकि आपको पता लग जाए। अपना चैनल इसको कर लो सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे दोस्तों एक और ऐसे वीडियो में। धन्यवाद।